हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है रिंकू और आप देख रहे हैं दोस्तों log out academy channel. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं भारत रत्न विजेताओं की। 2019 में किन किन लोगों को भारत रत्न मिला है उन लोगों की हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। साथ ही जिनको भी भारत रत्न से सम्मानित किया गया है उनके जीवन से संबंधित हम यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों की भी चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। तो वीडियो शुरू करने से आपको पहले बता दूं कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि ऐसी वीडियो आपके पास आती ही रहेंगी जो कि आपकी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। भारत रत्न विजेता 2019, ठीक है। हाँ, जो भारत रत्न 2019 दिया गया है या 19 में जो भारत रत्न दिए गए वो किन किन लोगों के दिए गए हैं, ठीक है। तो इसमें पूर्व राष्ट्रपति थे हमारे प्रणब प्रणब मुखर्जी, जनसंघ के नेता नानाजी देशमुख और प्रख्यात गायक भूपेन हजारिका, ठीक है। तो तीन लोगों को 2019 का भारत रत्न मिला है, जिसमें पहले हैं हमारे पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी, दूसरे हैं जनसंघ के नेता नानाजी देशमुख और जो तीसरे हैं वो है एक प्रख्यात गायक भूपेंद्र हजारिका, ठीक है दोस्तों। अब थोड़ा हम भारत रत्न के बारे में भी जान लेते हैं कि ये भारत रत्न है क्या, ठीक है। जो दोस्तों भारत रत्न है वो भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। सबसे महत्वपूर्ण नागरिक सम्मान जो है वो भारत का, वो है आपका दोस्तों भारत रत्न। यह सम्मान राष्ट्रीय सेवा के लिए दिया जाता है। इन सेवाओं में कला, साहित्य, विज्ञान, सार्वजनिक सेवा और खेल शामिल है। मतलब कि ये देश में जो भी आपका जो सार्वजनिक कार्य करता है, ठीक है, जो राष्ट्रीय सेवा करता है, उनको दिए उनको ये दिया जाता है। अगर क्षेत्रों की हम बात करें कि किन किन क्षेत्रों में दिया जाता है, तो ये दिया जाता है दोस्तों कला कला के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में, विज्ञान, सार्वजनिक सेवा और खेल, इन क्षेत्रों में ये भारत रत्न दिया जाता है दोस्तों। जो भारत रत्न की इस जो शुरुआत हुई थी, फिर हम कहेंगे कि इसकी स्थापना हुई थी, वो हुई थी दोस्तों 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन में, ठीक है। तो भारत रत्न की जो शुरुआत या स्थापना हुई थी वो 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन में। इस भारत रत्न की जो शुरुआत करी थी वो करी थी तत्कालीन राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद ने, ठीक है। तत्कालीन राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद ने उन्नीस सौ चौवन में इस भारत रत्न की स्थापना की थी। तो उस समय यानी कि उन्नीस सौ चौवन में जो सबसे पहला भारत रत्न दिया गया था वो दिया गया था दोस्तों डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण को, ठीक है दोस्तों। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण को सबसे पहले यानी कि भारत का सर्वोच्च पुरस्कार मिला हुआ है, ठीक है दोस्तों।
आगे बात करते हैं जो उनको भारत रत्न मिला है 2019 का, उसमें है सबसे पहले नानाजी देशमुख। नानाजी देशमुख के बारे में हम यहाँ पर जानने वाले हैं कि कौन व्यक्ति हैं ये, ठीक है। ये एक प्रसिद्ध समाजसेवी और राजनेता थे, ठीक है। इनका जन्म जो हुआ था वो 11 अक्टूबर 1916 को हुआ था, कस्बा कदोली, जिला हिंगोली, यानी कि ये महाराष्ट्र के रहने वाले थे, ठीक है। पूरा नाम इनका जो था वो था चंडिका दास अमृता अमृतराव देशमुख, ठीक है। तो नानाजी देशमुख का पूरा नाम था चंडिका दास अमृतराव देशमुख। इनकी मृत्यु हुई थी दोस्तों 27 फरवरी 2010 को, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा कि इनको मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया है, ठीक है। तो इनकी मृत्यु हुई थी दोस्तों यूपी उत्तर प्रदेश में। इनके व्यवसाय या क्या काम ये करते थे, तो दोस्तों ये एक समाज सेवी थे, ठीक है, एक समाज सेवी थे ये। इनके बारे में थोड़ा और कुछ जान लेते हैं। नानाजी देशमुख एक भारतीय समाज सेवी थे। वे पूर्व में भारतीय जनसंघ के नेता भी रहे थे, ठीक है। वो भारतीय जनसंघ के नेता भी थे। वे जीवन पर्यंत दीनदयाल बौद्ध संस्थान के अंतर्गत चलने वाले विविध प्रकल्पों के विस्तार हेतु कार्य करते थे, ठीक है। वो दीनदयाल शोध संस्थान में कार्यरत थे, वहीं वो अपने जो भी कार्य करते थे वहीं पे उन्होंने ज़्यादा अपना समय बिताया हुआ है दीनदयाल शोध संस्थान में। अटल बिहारी वाजपेयी सरकार ने उन्हें राज्यसभा का सदस्य मनोनीत किया गया था। जब अटल बिहारी की वाजपेयी की सरकार थी तब वो राज्यसभा के सदस्य भी चुने गए थे। अटल जी के कार्यकाल में ही भारत सरकार ने उन्हें शिक्षा, स्वास्थ्य व ग्रामीण स्वावलंबन के लिए अनुकरणीय योगदान के लिए पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया था, ठीक है। तो उनको पद्म विभूषण भी मिला गया है और 2019 में उन्हें मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया है दोस्तों। ये थे दोस्तों हमारे नानाजी देशमुख। अब बात करते हैं जो दूसरे भारत रत्न विजेता हैं भूपेंद्र हजारिका के बारे में, ठीक है। तो भूपेंद्र हजारिका के बारे में जानेंगे। इनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था दोस्तों 8 सितंबर 1926 को, ठीक है। सदिया एक गांव है असम में क्षेत्र, वहाँ पे इनका जन्म हुआ था। इनकी मृत्यु की बात करें तो इनकी मृत्यु हुई थी 4 नवंबर 2011 को। इनको भी मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया है दोस्तों, ठीक है। तो याद रखिएगा कि नानाजी देशमुख और भूपेंद्र हजारिका को मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया है 2019 में दोस्तों, ठीक है। इनका जो व्यवसाय था भूपेंद्र हजारिका का, ये गीतकार भी थे, संगीतकार भी थे और एक प्रसिद्ध गायक भी थे। इनके बारे में और कुछ जानते हैं हम। भूपेंद्र हजारिका असम राज्य के एक बहुमुखी प्रतिभा के गीतकार थे, संगीतकार और गायक थे। इसके अलावा ये असमिया भाषा के कवि भी थे, फिल्म निर्माता थे, लेखक थे और असम की संस्कृति और संगीत के अच्छे जानकार भी रहे थे। इन्होंने फिल्म गांधी टू हिटलर, ठीक है, एक फिल्म थी गांधी टू हिटलर में महात्मा गांधी का पसंदीदा भजन ठीक है, जिसका नाम जो भजन था वैश्व वैष्णवजन तेरे, ठीक है, वो भजन इन्होंने ही गाया था, ठीक है। 2011 में इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। इसके अलावा इन्हें पद्मश्री, दादा साहब फाल्के पुरस्कार, संगीत नाटक अकादमी, असम रत्न, मुक्ति मुक्ति जोधा पदक तथा 2019 में मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया है दोस्तों, ठीक है। तो ये थे दोस्तों हमारे भूपेंद्र हजारिका। अब बात करते हैं तीसरे भारत रत्न विजेता प्रणब कुमार मुखर्जी की, ठीक है। प्रणब कुमार मुखर्जी भारत के पूर्व राष्ट्रपति भी रह चुके हैं, यानी कि भारत के तेरहवें राष्ट्रपति रह चुके हैं। इनका जन्म हुआ था ग्यारह दिसंबर 1935 को पश्चिम बंगाल में। इनके बारे में कुछ जानते हैं। वित्त मंत्रालय और अन्य आर्थिक मंत्रालयों में राष्ट्रीय और आंतरिक रूप से उनके नेतृत्व का लोहा माना गया है, ठीक है। वह लंबे समय के लिए देश की आर्थिक नीतियों को बनाने में महत्वपूर्ण व्यक्ति के रूप में जाने जाते हैं। उनके नेतृत्व में ही भारत ने अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के ऋण की 1.1 अरब अमेरिकी डॉलर की अंतरिम किस्त नहीं लेने का गौरव अर्जित किया गया है, ठीक है दोस्तों। यानी कि जब किसी देश की अर्थव्यवस्था थोड़ी ख़राब रहती है तो वो क्या करते हैं, विदेशी लोन लेते हैं या अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष उनको लोन देती है। इसके तहत वो लोन जो मिलता है वो किस्तों में मिलता है, ठीक है। तो इन्होंने जो जब प्रणब मुखर्जी राष्ट्रपति थे तो इन्होंने जो उस समय लोन लिया था भारत ने, उसकी अंतिम किस्त नहीं ली थी। मतलब कि तब तक इन्होंने भारत की अर्थव्यवस्था को इतना अच्छा बना दिया था कि उन्हें वो किस्त लेने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। तो इसलिए इनको उस गौरव, उसका गौरव अर्जित, गौरव प्राप्त है, मतलब ऐसा। 2008 में उन्हें दूसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया है और 2019 में आपको बताइए कि उनको भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न दिया गया है। इन्होंने the coalition years नामक एक पुस्तक लिखी है, ठीक है दोस्तों। तो ये थे दोस्तों हमारे प्रणब मुखर्जी और तीनों भारत रत्न विजेता 2019 के। साथ ही दोस्तों अगर आपको बता दूं कि आपको अगर वीडियो अच्छा लगता है, वीडियो को शेयर कीजिएगा, चैनल को लाइक कीजिए अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो। और <clears throat> हमारे चैनल का नाम है दोस्तों log out academy. साथ ही हमारे व्हाट्सअप से भी जुड़ सकते हैं, जहाँ पे आपको फ्री में अनेक सब्जेक्ट के नोट्स उपलब्ध करा दिए जाते हैं। तो हमारे व्हाट्सअप नंबर है दोस्तों eight double four double nine three zero three zero seven दोस्तों। Thank you.